एलो गाइस तो टेकनिकल लवर्स क्या हाल चले दोस्तों यहाँ पर आज हम लोग देखने वाले फेस्बुक का पुराना अकाउंट वापस कईसे लाए तो सिंपल दोस्तों यहाँ पर आप लोग ने मोबाइल चेंज किया रहेंगा या फिर आपका नया मोबाइल आ गया होग वह सब सारे तरीके आपको पता नहीं है तो फिर से दोस्तों यहां पर हम लोग पुराना अकाउंट ला सकते हैं तो चलिए दोस्तों किसतर से यहां पर पुराना Facebook अकांट वापस लाएंगे चलिए देखते हैं सिंपल कर आपको Facebook अप्लिकेशन डाउंलोड करके लेना प्लेइश्टोर से मैंने यहाँ पर डाउनलोड करके लिया हूँ और सिंपल यहाँ से हमें ओपन करके ले लेना है ओपन करने बाद दोस्तों फेस्बुक में कुछ इस तरह से यूजर नेम और पासवर्ड मंगता है तो दोस्तों यहाँ पर अभी क्या करना है आपको यहाँ यूजर नेम और पासवर्ड इंटर करना होता है लेकिन मुझे तो यहाँ पर यूजर नेम ना ही पासवर्ड पता है ना ही यूजर नेम पता है फिर भी दोस्तों मैं आपको बताऊंगा वह आप लोग कहां से निकाल सकते हो और किस तरह से फेस्बुक का पुराना अकाउं आपको कॉर्णर पे लोगो दिखाई दे रहा होंगा उस लोगो के उपर आपको क्लिक करके ले लेना है चलिए लोगो के उपर क्लिक किया अभी दोस्तों यह होता है आपका इमेल ऐडी जो लोगों पर हमने क्लिक किया है वह आपका इमेल ऐडी होता है तो क्या करना है दोस इस तरह से कुछ इंटरफेस आ जाता है आपको दोस्तों यहां पर वीडियो आगे नहीं करना है आगे करेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है आपको कुछ ऑप्शन यहां पर मैं बताने वाला हूँ चोटे-चोटे आपको समझना होगा कि किस तरह से मैं पासवर्ड और निकाल रहता हूँ तो direction चाहते हैं दितने लिए इस तरह से स्क्रूल करना है आप लोग देख होएं एक श्कड़़र का यहां पर option आता है है तो स्कूरिटी वाले option पर गढ़ें करके ले ले लिए चलिए क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरह से कुछ इंटरफेस आपका आ जाता है अभी दोस्तों आपको यहां से स्क्रोल डाउन करना है नीचे के तरफ चलिए नीचे के तरफ जाना है आपको और लास्ट में दोस्तों आपको एक application दिकाई देते हैं simple दोस्तों हमें Facebook का यहाँ पर password निकालना है क्योंकि पूराना account हमारा Facebook का वापस लाना है हमें उसका username भी निकालना है तो क्या करना है Facebook के उपर क्लिक करके ले लेना है अभी आपके screen के साम में black screen आ गई होंगी क्योंकि मुझे mobile का code इंटर करने के लिए बोल रहा है तो चलिए मैं यहाँ पर मेरा 123456 इंटर कर दिया हूँ और आप लोग देख रहें कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके साम में आ गया होंगा देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने दो आइडी बनाई है और यह दोनों मेरे पुराने Facebook अकाउंट है तो सिंपल मैं क्या करूंगा भी दोस्तों आप लोग देख रहें यह मेरा email आइडी है मेरा और आप लोग देख रहें दोस्तों उपर जो लिका हुआ है वह मेरा email आइडी है तो email आइडी को मैं copy करके ले लूँगा आप अगर यूजर नेम आपने इंटर किया रहेंगा क्योंकि मैंने email आइडी से मेरा Facebook अकाउंट बनाया था तो इसलिए email आइडी यहाँ पर आ गया है अगर आप लोग देखिए यह मैंने paste किया अभी password हमें यहाँ पर निकालना है दोस्तों तो password कैसे निकालेंगे simple हमें फिर से एक बार उसी page पर आना है और यहाँ पर देखिए आग के उपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यह password शो हो जाएंगा तो फिलाल मैं यहाँ पर आग पर क्लिक नहीं करूँगा आप लोग password देख सकते हो आग पर क्लिक करके मुझे यहाँ पर यह password कॉपी करके ले लेना है तो चलिए यहाँ से मैं simple इस लोगों के उपर क्लिक करूँगा कॉपी वाले के यह copy दोस्तों यहाँ पर मेरा password हो चुका है अभी simple हम लोग Facebook में जाएंगे और जहाँ पर password मंग रहा है वहाँ पर यह मैं इंटर कर देता हूँ पेश्ट कर देता हूँ चलिए तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैंने पेश्ट कर लिया मेरा password और simple हम लोग य इस तरह से Facebook का पुराना account वापस ला सकते हो देखिए simple अभी हमें save के उपर क्लिक करना है और यहाँ से यह हमारा page आगे allow कर देता हूँ मैं allow कर देता हूँ और आप लोग देखेंगे दोस्तों यहाँ से मेरा Facebook account फिर से वापस आ चुका है और simple यहाँ से मैं फिलाल के लिए स्किप कर देता हूँ क्योंकि time waste हो जाएंगा और simple यहाँ से मैं continue to English पर क्लिक करूँगा और आप लोग देखेंगे दोस्तों यहाँ से मेरा यह Facebook का मेरा जो account वापस आ चुका है तो इस तरह से दोस्तों आपना पुराना account Facebook का वापस ला सकते हो वीडियो कैसी लगी पता द देना चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई